नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज की इस AGBG यानी कि ऑटोमोबाइल ज्ञान बाय गगन वाली वीडियो में। और हम यहाँ पे आज बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, जो है Dual Stage Airbags के बारे में। आमतौर पे आ, हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं ड्यूअल फ्रंट एयरबैग्स और Dual Stage Airbags में। ड्यूअल फ्रंट एयरबैग का मतलब होता है कि आगे के डैशबोर्ड पे दो एयरबैग है, ड्राइवर और पैसेंजर। Dual Stage Airbag एक टेक्नोलॉजी है जो कि एयरबैग के अंदर इस्तेमाल की जाती है, तो दोनों अलग अलग चीज़ है। हम बात करने वाले हैं Dual Stage Airbag के बारे में, बट मैंने एक बहुत पहले वीडियो बनाई थी एयरबैग्स और सीट बेल्ट के कनेक्शंस में, एयरबैग कैसे काम करते हैं, किस किस सिचुएशन में। वो वीडियो जो है अगर आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो के अंत में मैं उसका लिंक या किसी तरीके से मैं आपको दिखा दूंगा, तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लें ताकि दोनों वीडियो जो है ओवरऑल बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाए, वर्किंग वगैरह सब समझ में आ जाए। आज ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, एक्चुअली ये वीडियो मैं पहले रिकॉर्ड कर चुका था, बट मैं फिर से रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि कल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है टॉपिक या इंटरेस्टिंग वीडियो जो है वो मेरे को नजर आया, जिसमें जो जो अगर मैं अभी आपको दिखाऊंगा तो आपको ये बेहतर और तरीके से समझ में आएगा Dual Stage Airbag क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Dual Stage Airbag जो है उनकी नीड क्या हुई। कई बार क्या होता है, कुछ ऐसे एक्सीडेंट्स देखे गए हैं जहाँ पे आ, मतलब क्रैश जब होता है तो स्लो स्पीड इंपैक्ट होता है। मान लो तीस चालीस की स्पीड में इंपैक्ट हुआ है और एयरबैग अगर खुलते हैं तो जो ड्राइवर या पैसेंजर है उसको चोट लग जाती है उसके फेस पे एयरबैग के फटने से, क्योंकि एयरबैग तो पूरी अपनी जितनी भी पावर होती है उसके साथ एक साथ फट जाता है, एक ही सेकंड, मतलब बहुत ही स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में फट जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि अगर मान लो स्लो स्पीड इंपैक्ट है और उतनी ज़रूरत ही नहीं थी तो थोड़ी सी इंजरी वगैरह आ जाती है। अब कुछ सिचुएशन में ड्राइवर पैसेंजर ने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा होता है, उस समय फटता है तो भी जो है वो थोड़ा सा हार्मफुल हो जाता है। तो जो एयरबैग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी उन्होंने सोचा कि एक काम करते कोई एक ऐसी टेक्नोलॉजी लाते हैं जिससे एयरबैग जो है अपनी हंड्रेड परसेंट पावर के साथ ना फटे। तो वहाँ पर उन्होंने जो है Dual Stage Airbag या कुछ कंपनी जैसे मल्टी स्टेज एयरबैग या टू स्टेज एयरबैग कहती है, उसका इन्वेंशन जो है उन्होंने किया। कैसे काम करता है? वेल, आप कुछ इस तरीके से सोचिए कि आपकी गाड़ी जो है उसमें जो एयरबैग लगा है, एक ही एयरबैग, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, मतलब उसमें दो छोटे छोटे बम लगाए गए। एक बम जो है वो 70 परसेंट पावर वाला है, एक बम 30 परसेंट पावर वाला है, टोटल मिला के वो 100 परसेंट पावर बनाते हैं। अब आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ 100 की स्पीड पे, 80 की स्पीड पे, तो आपका एयरबैग खुलता है। अब एयरबैग जब खुलता है, फटता है, तो पूरी पावर के साथ फट जाता है। वो दोनों जो 30 परसेंट और 70 परसेंट है दोनों एक साथ फट जाते हैं। बट मान लो स्लो स्पीड इंपैक्ट है, थर्टी फोर्टी की स्पीड पे इंपैक्ट है, या सीट बेल्ट नहीं लगा रखा ऐसा कोई इंपैक्ट है, या गाड़ी के कंप्यूटर्स को लगता है कि भैया इस वक्त एयरबैग जो है पूरी कैपेसिटी के ना साथ ना खुले तो ही ठीक है, तो वो जो है जो 70 परसेंट यानी कि फर्स्ट स्टेज वाला जो है 70 परसेंट या 80 परसेंट, कुछ कंपनीज का अलग अलग होता है, कोई 70 रखता है, कोई 80 रखता है, कोई 65 रखता है, कोई 75 रखता है, तो जो ज़्यादा कैपेसिटी वाला है वो एयरबैग जो है उस पावर से खुलता है और एयरबैग खुल के वापस बंद हो जाता है। यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये कि इंडिविजुअली ये काम नहीं करते कि जैसे फर्स्ट स्टेज जो है अभी फट गया, दोबारा कोई एक्सीडेंट होगा तो उसमें सेकंड स्टेज फटेगा नहीं। एक बार एयरबैग फट गया तो वो फट गया, नया नया पूरा सिस्टम जो है उसका रिप्लेस होता है। ऐसा नहीं है कि आप उसको दोबारा यूज़ कर पाएंगे क्योंकि एक ही स्टेज को लिए। तो स्लो इम्पैक्ट पे एक ही स्टेज खुलती है। हाँ, जब इम्पैक्ट तेज हो एयरबैग को लगता है पूरी पोटेंशियल चाहिए तो हंड्रेड परसेंट पावर के साथ में एयरबैग खुलता है। ये Dual Stage Airbag जो है फंक्शनिंग है और ये इसकी ज़रूरत के साथ में इसकी आ, मतलब फंक्शनिंग ऐसे काम करती है। अब मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ जो कि है B M C H D video नाम का एक चैनल है जो कि बाइक, कार, मोबाइल डिलीवरी से रिलेटेड वीडियोस या वॉक अराउंड वगैरह बनाते हैं। उन्होंने कल अपलोड किया है, वो है Kia कार्निवल एक डिलीवरी, उसकी डिलीवरी जो है वो ली जा रही थी और ओनर जो है वो थोड़ा से हड़बड़ाहट में आ गए, जो कि काफ़ी बार हो जाता है डिलीवरी लेते टाइम में, और उनकी गाड़ी चलाने का उनका कोई इंटेंशन नहीं था, वो गाड़ी के फीचर्स ही समझ रहे थे, बट इस दरमियान उनसे जो है एक्सेलरेशन पेडल पे पाँव रखा गया और गाड़ी जाके सामने दीवार में टकरा गई। ये वीडियो पूरा जो है आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंत में। फिलहाल मैं आपको छोटा सा एक क्लिप दिखाता हूँ, क्लिप बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको देख के आप Dual Stage Airbag पे सवाल खड़े करेंगे, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पे आप देखिएगा कि गाड़ी जो है आ, वो आगे जा रही है क्योंकि एक्सेलेटर पेडल पे पाँव रखा गया है और गाड़ी जाके सामने दीवार पे टकरा जाती है। अब जब गाड़ी सामने जाके दीवार पे टकराती है तो दोनों एयरबैग जो है वो खुल जाते हैं। ना ड्राइवर और ना ही जो पैसेंजर बैठे हैं उन्होंने सीट बेल्ट पहन रखा है, बट दोनों एयरबैग फिर भी डिप्लॉय हो जाते हैं। और जब वो डिप्लॉय होते हैं तो उसके कुछ देर बाद में, मतलब उसके पाँच सात सेकंड बाद में अगर आप नोटिस करेंगे, मैं आगे बढ़ाता हूँ वीडियो को, ओके थोड़ा ज़्यादा आगे आ गई वीडियो। अब यहाँ पे देखना, इस जगह पे, इस जगह पे नोटिस करना है आपको, ये जो पर्टिकुलर विंडो है जिसमें पैसेंजर एयरबैग खुल रखा है, ड्राइवर एयरबैग खुल रखा है। मैं आगे चलाता हूँ वीडियो। ये पॉइंट पे एयरबैग फिर से बड़ा होता है, मतलब फिर से जो एक हल्का सा धमाका आता है, एक आवाज़ आती है फट, और जो एयरबैग फिर से ऊपर हो जाता है। ये क्यों हुआ? क्या Dual Stage Airbag जो है वो डिले के साथ फटा है, मतलब एक साथ फटना चाहिए था, वो बार बार फटा है? क्या ये मैल फंक्शन है किया जो एयरबैग यूज़ करी उसका? वेल, मैल फंक्शन नहीं है। एक बार फिर से हम इसे देखते हैं और मैं समझाता हूँ एक्चुअली हुआ क्या है। ये थोड़ा सा स्लो मोशन करके दिखाया गया है, उस चैनल पे ये स्लो मोशन करके दिखाया गया है। गाड़ी भिड़ती है जाके उसमें और दोनों एयरबैग्स खुलते हैं, बट उसके बाद में आ, कुछ सेकंड्स बाद में, लगभग पाँच सात सेकंड बाद में, ये जब ये पर्सन इधर से वॉक इन कर जाता है तब इस पर्टिकुलर चीज़ को देखते रहिएगा। ये जो पर्टिकुलर एरिया है, अब यहाँ पे इस पर्टिकुलर एयरबैग को देखिए, ये एयरबैग ये फटा, ये दोबारा जो है एक हल्का सा एक्सप्लोजन हुआ है और ऊपर एयरबैग आ गया है। क्या हुआ है यहाँ पे? वेल, Dual Stage Airbag जो है वही है, ये दूसरा स्टेज थोड़ा लेट फटा है। ऐसा क्यों? सात सेकंड बाद में ऐसा क्यों हुआ? क्या होता है कि जब Dual Stage Airbag जो है उसका पहली स्टेज फट जाती है, दूसरी स्टेज नहीं फटती है, तो उनको फटना नहीं होता, मतलब दूसरी स्टेज को फटना नहीं होता है, बट जब एयरबैग फटता है तो हीट इतनी ज़्यादा हो जाती है अंदर उस जगह पे कि कई बार उस गर्मी की वजह से जो है दूसरी स्टेज ट्रिगर हो जाती है और जो है एक्सप्लोजन हो जाता है। अब कई लोग ये कहेंगे क्या ये हार्मफुल नहीं हो सकता, मतलब दूसरी स्टेज जब ट्रिगर हो रही है थोड़े टाइम बाद में तो क्या ये हार्मफुल नहीं हो जाता है कि भैया एयरबैग फट रहा है, पैसेंजर अंदर है, आ, मतलब सेम टाइम पे तो फटा नहीं। वेल एक्चुअली ये हार्मफुल नहीं होता है। रीज़न क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया सेवेंटी थर्टी परसेंट या एटी ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से कंपनी इसको रखती है, तो एटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट पावर तो पहले ही लग गई है, तो जो बची हुई तीस परसेंट पावर है अगर वो हाथों हाथ लगे तो तो उसका महत्व है, वरना उसका कोई महत्व नहीं। अगर वो दो तीन सेकंड बाद में जब एयरबैग वापस जो है उसकी हवा निकल जाती है तब अगर वो आए तो वो इतनी ही हवा होती है कि थोड़ा सा एयरबैग को फिर से फुला दे, उस पर इम्पैक्ट आ जाए और वो इतना झेल पाए, ऐसी कोई पावर उसमें नहीं होती है। तो कई बार हो जाता है कि Dual Stage Airbag में जो दूसरा स्टेज है वो एयरबैग फूलने के पाँच सात सेकंड बाद में फट जाता है, बट उससे कोई हार्म नहीं है और ना ही उससे कोई फ़ायदा है। वैसे भी आपका एयरबैग तो वैसे भी रिप्लेस होना चाहिए था, तो आपका दूसरा स्टेज आए ना आए उससे कोई मतलब नहीं होता है। बट ड्यूअल स्टेज अगर तुरंत बैक टू बैक आए, जैसे फर्स्ट स्टेज के साथ में ही दूसरा स्टेज आ गया, तो वो जरूर काम का है हाई स्पीड में। ये स्लो स्पीड इंपैक्ट था, सीट बेल्ट ऑन नहीं था, तो गाड़ी ने सेंस कर लिया कि भैया छोटा सा जो है फर्स्ट स्टेज वाला जो है सेवेंटी परसेंट या एटी परसेंट वाला है वही इंपैक्ट काफ़ी है, सेकंड वाला फोड़ने की ज़रूरत नहीं है, वो तो हीट की वजह से वो दूसरा इंपैक्ट भी जो है फट गया है। तो ये छोटी सी चीज़ सीख जो है हमें Dual Stage Airbag वाली मिली इस पर्टिकुलर वीडियो से। Thank you B M C H D video जिन्होंने ये आ, मतलब उन्होंने ये यूज़ करने दिया हमें फुटेज और आपको मैं थोड़ा सा और बेहतर तरीके से शायद समझा पाया। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिए। जो दूसरा वीडियो जिसमें एयरबैग सीट बेल्ट कनेक्शन की मैं बात कर रहा था वो आई बटन में लिंक है। B M C H D video जहाँ पे Kia कार्निवल की फुटेज है पूरी, अगर आपको ये पर्टिकुलर वीडियो पूरी देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दिया गया, आप देख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। अगले वीडियो तक दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।